हाई गाई तो आज हम लोगे डिस्कस करने वाले हैं बार एंड बेंच का आर्टिकल जो की है CCTV पूलिस टेशन तो इसमें कुछ आपको शॉर्ट पॉइंट सियाद रखने चाहिए अगर आप किसी भी एक्जाम की तियारी कर रहे हो क्योंकि यह रिलेटेड टू है पूलिस इंड़ोरेशन सेंग वरसस परमविर् सिंग सहनी वरसस बलजीत सिंगा तो इसमें क्या पाया गया इसमें तीन एप्रायल को जुज्ग्मेंट को दिए गये था सुप्रिम कोग्षण को इदा When state & UHHHH को कहागा था कि हर। स्टेशन में और हर सेंट्रल इंवेस्टिकेशन एजेंसी में आपको CCTV लगाना कंपल सरी है तो इसके लिटर आपको पता है कि सरकारी काम कैसे होता है इसलिए सरकार सुप्रीम कोट में दो साल बाद 16 सेप्टेंबर 2020 को इसमें सरकार स्टेट्स और यूटी से एफिडविट फाइल करने को बोला गया कि क्या प्रोग्रेस है हमारे 13 अप्रिल 2018 वाले जेज्ज्मेंट को लेके तो और टाइम दिया गया 24 नवंबर तक का तो इसके बाद बहुत सारी यू-टी गे स्टेट्स ने अलग अलग करकार के बहाने मारें जो हर बहार बहार बहाने बहारे जाते हैं कि पैसे नहीं है ये नहीं य वो नहीं है मतलब अब ऑफरल ये था कि सिंपल सी बात है कि जो पॉलिटिकल और पुलिस का नेखसेज़ चलता जिसका अंग पॉल्टीशियनस वोट पाते है और पुलिस की किया केते हैं बना रहता है , बना रहता है शुट इंस्टाल सीस्टी वीज इच एवरी पॉलिस टेशन ये बोला गया और इसमें स्पिसिफिकली स्पेसिफाइ किया गया कि कहां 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 कैमरे लगने क्योंकि कई बार हो सकते एंट्रेच्ट में लगा कि पुलिस बच जाए या फिर स्टेटस एंट्रेश बच जाए और मैं कहा रहा हूं बच जाए, इसका मतलब यह है कि सिंपल सी बात है, पुलिस नहीं चाहती लगाना और ना पॉलिटिशन चाहते लगाना कोई भी काम होता है, जैसे आपको देख सकते हो, एंटी डिफेक्शन लौ था, उसमें पॉलिटिकल पार्टिस की विल थी, तो इसके कारण उन्होंने काम किया, और क्या हुआ कि तुरंट के तुरंट एंटी डिफेक्शन लौ आ जाता है उसके बाद, क्योंकि उससे इंट्री में लगेगा, सारे exit point में लगेगा, main gate में लगेगा, all lock-ups में लगेगा, corridor में लगेगा, lobby में लगेगा, reception area में लगेगा, out house में लगेगा, verandas में लगेगा, inspector room, sub inspector room area, outside the locker room, station hall in front of the police station, compound outside the washroom, toilet, duty officer room, back part of the police station, basically Supreme Court ने कोशिस किया कि कोई भी कोना police station का बिना CCTV के न करने वाले main door पे लगा देते, exit door पे लगा देते, एक safe room बना देते, यहां पर वो torture करते, जो कि बहुत ज़्यादा होते है, सब को बात यह पता हुए, तो अब बात आती है, install CCTV in offices of CBI, EDR, NIA, यहां भी आपको पता है कि जो हमाई central investigation agencies है, CBI हो गई, NIA हो गई, ED हो गया, NCB हो actual में बात होती नहीं है, ते देर मुझ से, बहुत सारी जो आपने 3rd degree सुन रखा हूए, ऐसे 3rd degree कुछ होता नहीं है, लेकिन, फिर भी कुछ न कुछ तो torture टाइप से करते है, maybe it could be mental torture or anything else, तो human rights का clear cut violation होता है, अब उसमें CCTV जो लगने है, उसमें night vision औ audio video के लिए अलग से कह आपको मैं UP का कोई case है, मुझे actual याद नहीं कौन सा police station था, लेकिन वहाँ पर किसी police station में CCTV लगा था, तो किसी ने कोई high court गया था कि उसे CCTV की copy चाहिए, तो जब वो CCTV की copy high court ने मगाई, तो उसमें क्या था कि police वाले ने अपनी T-shirt टगा दी थी CCTV के सामने, तो ऐसे सारे cases होत चलता है कि police वाले या फिर authorities इसे धंग से करना नहीं चाहती, तो यह तो बात हो गई कि इसमें audio, video, night vision होना चाहिए, साथ ही साथ CCTV का data होगा, 18 महीन तक store होगा, किसमें आपका DVR में होगा, आपने नॉर्मली घरों पे देखा होगा DVR में होगा, या NVR में होगा, NVR क्या होत विष्था नहीं है, या फिर ऐसी कोई company नहीं है, इंडिया में जो आपको 18 मंस तक का storage दे, तो ऐसी विष्था बनाने के लिए सरकार को motivate करना है, लेकिन कम से कम one year का data आपको रखना है, अब इसके बाद क्या करना है, यह data तो होगा, इसके बाद आपको setup करना है human right courts, तो human right court कि इसके section 30 of protection of human right act 1993 के एंडर करना है आपको established, और यह बसिता है कि इस act में से discretion of states में छोड़ दिया गया कि इसे करना है कि नहीं करना, इसे वो नहीं किया गया है, कि इसे करना ही है, अब इसमें क्या होता है कि यह कहां काम आएगा, आपका CCTV वाला मामला तो यह आपका कहां आपको बता है, human rights court है, वहाँ पर जाके यह आपकी footage ले सकता है, और यह photo 18 महिने तक रहेगी तो उस बीच आप कोई भी ले सकता है, police station to erect posters, और दूसरी बात क्या होती है, जो दूसरी countries में होता है, वहाँ पर जब भी कोई arrest होता है, तो उसे madonna warning, you have a right to remain silent, anything you will say, or can or could be used against you, तो इस टाइब से कुछ बताया जाता है, कि आपके पास right है, you could ask for attorney, and if you cannot afford it, the state will provide, ऐसे करके, madonna warning, आपको एक video madonna warning पर बना दूँगा, बताया जाता है, तेकिन इंडिया में ऐसा कुछ भी नहीं है, जो arrested person, उसके भी कुछ rights होते है, जो कि उसे नहीं बताया जाते है, human right commission में जा सकते है, human right court में जा सकते है, SP से बात करके, उस चीज का footage लेके, उससे का कहते है, अपनी बात proof कर सकते है, और इसके बाद, ना सिर्फ इसके बाद, इसके लिए, इन्होंने, supreme court ने इस judgment में जो pronounce किया है, अभी 3rd December को, इसमें state level oversight committee के लिए भी कहा गया है, SLOC इसे होगा, तो यह सब मिला के, SLOC बनाएंगे, इसके बाद, DLOC यानि district level oversight committee के लिए बोला गया है, तो इसमें क्या होगा, divisional commissioner होंगे, regional commissioner होंगे, revenue के लिए, finance के लिए देखने के लिए, district magistrate होगा, इस district के, और SP होगा, इस district के, mayor भी हो सकते हैं, उस municipality के, और head of the zilla panchait in ruler areas, तो basically maximum बड़े-बड़े लोग को लिए के, यह SLOC और DLOC की बात की गई है, अब duties भी specific की गई है, तो SLOC की duties देख लेते है, past by the Supreme Court in the judgment are carried out, among others, the duties shall consider purchase, distribution, installation of CCTVs and related equipment, object, obtaining budgetary allocation for the same country as monetary of the same, मतलब यही कहा गया है, कि जो SLOCs होंगी, state level पर क्या दिखेंगी, purchase, distribution, installation of CCTVs, किसी current से भी रुकना नहीं चाहिए, और इसके लिए necessary budgetary allocation सरकार से करवाना है, यही काम आपकी DLOCs करेंगी, किस level पर करेंगी, यह आपकी DLOCs करेंगी, district level पर करेंगी, और जो भी आपकी status होगी, इसे लगातार update करना है, फिर the duty and responsibilities of, इसमें SHO की duty होगी, कि proper working हो रही है, और कुछ भी अगर fault पाया जाता है, तो उसे तुरंट के तुरंट DLOCs को या फिर DLOCs को बताया जाएगा, और DLOCs, SLOCs को उसे वो करेंगी, और उसे तुरंट के तुरंट rectify किया जाएगा, immediate refer, और अगर जब तक repair नहीं हो जाता, तब तक उसमें वहाँ पर क्या-क्या functioning होगी, properly इसकी maintaining होगी, अब इसमें allocation of funds के लिए कह दिया गया है, कि finance department, जो भी states को और UT का होगा, वो necessary finance को क्या कहते है, arrange करे और इसको process को पूरा करे, तो ये था judgment, जो कि अभी दिया था, Supreme Court ने तो मैं आपको discuss किया, ये आर्टिकल मेंने बारान बेंच से लिया है, तो copyright remains with them, and no intent to infringe their copyright, so that's all for today, and देखते हैं, next video किस पर होती है,